हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अनु रॉय आप सभी बच्चों का Competition Community में स्वागत करती हूँ। लास्ट तीन लेक्चर्स में मैंने आपको एमसीक्यू के माध्यम से हिंदी के दो और छत्तीसगढ़ी के एक आपको मैंने क्वेश्चन जो है वो आपको समझा दिए हैं। आज हम छत्तीसगढ़ी भाषा का एमसीक्यू का पार्ट टू पढ़ेंगे, जिसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ी में भाषा में बचे हुए जो टॉपिक हैं उसको हम कवर करेंगे। तो बिना किसी समय को बर्बाद करते आइए हम चलते हैं छत्तीसगढ़ी का क्वेश्चन नंबर वन में, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर वन ने क्या पूछा है? क्वेश्चन नंबर वन में देखा जाए तो यहाँ पर छत्तीसगढ़ी में सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले जो मुहावरा लोकोक्ति है उससे प्रश्न पूछा गया है। और प्रश्न ने क्या कहा है कि कब बबा मरही तब बरा चुरही। छत्तीसगढ़ के अंदर लोगों के द्वारा लोकोक्ति और मुहावरे का इस्तेमाल किया जाता है। आखिर ये लोकोक्ति और मुहावरा क्या है? समाज के परिवेश के अनुसार लोगों के द्वारा कुछ ऐसे कथन के प्रयोग किए जाते हैं जो उनके अनुभव पर, उनके सत्यता पर प्रमाणित होते हैं, जिसे छत्तीसगढ़ी में कहावत के साथ साथ हाना के भी नाम से पुकारा जाता है। जो हिंदी में लोकोक्ति है, छत्तीसगढ़ी में उसे कहावत भांजरा के नाम से भी, हाना के भी नाम से पुकारते हैं, जिसका मतलब होता है लोगों द्वारा प्रचलन में प्रयोग किए जाने वाले वक्तव्य। ठीक है, तो लोकोक्ति संपूर्ण वाक्य होते हैं और मुहावरा वाक्यांश होता है। लोकोक्ति को वाक्य से हटा दिए जाने पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता क्योंकि यह संपूर्ण कथन है, जबकि मुहावरा स्वतंत्र प्रयोग नहीं किए जा सकते, उसके भाव को प्रस्तुत करने के लिए वाक्य के भीतर उसका प्रयोग किया जाना ज़रूरी होता है। ठीक है, दूसरी बात कि लोकोक्ति संपूर्ण कथन है, विशेष प्रभावी है और इसके पीछे कोई घटना या प्रसंग का उल्लेख किया जाता है किसी को समझाने के लिए, किसी को चेतावनी देने के लिए लोकोक्ति या हाना का इस्तेमाल किया जाता है। दूसरी बात, छत्तीसगढ़ के सामाजिक परिवेश में रहने वाले मनुष्यों में महिलाएं भी घर के अंदर इस हाना का इस्तेमाल करती है। यदि उनका पति घर के अंदर बाहर का गुस्सा आकर उतारता है या कोई भी सदस्य जो घर में आकर बाहर के फ्रस्ट्रेशन को निकलता है, तो वहाँ पर यह हाना प्रस्तुत कर दिया जाता है कि हफ्ते बन के पथरा फोरे घर के सील। तो ये लोक समाज में मानवों के द्वारा छत्तीसगढ़ के अंदर भी पर्याप्त मात्रा में मौजूद है। दूसरी बात, मुहावरे को यदि वाक्य से हटा दिया जाए तो उसका भावार्थ जो प्रस्तुत कर रहा है, उसका जो लाक्षणिक अर्थ प्रस्तुत कर रहा है, वही समाप्त हो जाता है।
अधिकांश मुहावरे शरीर के अंगों पर आधारित होते हैं। दो चार शब्द से मिलकर भी यदि बना हो तो यह मुहावरा बगैर वाक्य के अधूरा लगता है। ठीक है, तो हमेशा से छत्तीसगढ़ी भाषा के सी सेट में आपको मुहावरा लोकोक्ति से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसके अंतर्गत हिंदी मुहावरा का छत्तीसगढ़ी मुहावरा से मेल करने के लिए या कभी छत्तीसगढ़ी मुहावरा का हिंदी मुहावरा से मेल करने के लिए दिया जाता है। पहला प्रश्न ने क्या पूछा है? कब बबा मरही तब बरा चुरही का अर्थ क्या है? यह एक हाना है जो छत्तीसगढ़ के अंदर प्रयोग की जाती है। इसके लिए कुछ ऑप्शन दिए हैं। ऑप्शन नंबर ए है किसी के लिए अपशगुन शब्द कहना, ऑप्शन बी है कार्य का अनिश्चित होना, ऑप्शन सी है प्रसन्नता व्यक्त करना और ऑप्शन डी है निरर्थक कार्य करना। छत्तीसगढ़ राज्य के अंदर अंतिम विदाई का पकवान बरा को कहा जाता है। जब मेहमान, शादी ब्याह ऐसा कुछ मांगलिक कार्य होता है तब विदाई के तौर पर उन्हें भोजन के साथ बड़ा जो है वो परोसा जाता है। तो चाहे मांगलिक कार्य हो या किसी भी मेहमान की विदाई कर रहे हों, तो कभी किसी की मृत्यु होने के बाद भी जो भोज कराया जाता है उस भोज में बड़ा परोसा जाता है। तो इसका अर्थ है कब बबा मरही तब बरा चुरही, यानी कि यहाँ पर है कार्य का अनिश्चित होना कि हमें मृत्यु भोज कब प्राप्त होगा। जब वह बुजुर्ग की मृत्यु होगी तो मृत्यु भोज होगा और उस दिन बरा जो है वो बनाया जाएगा, इसलिए इसका मतलब है कार्य का अनिश्चित होना। ठीक है, अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टू, क्या कहता है? गोड़ माँ आँखी होना, गोड़ माँ आँखी होना से आशय है व्यवस्था गड़बड़ा जाना, असावधान रहना, सदा सतर्क रहना और याद रखना। पैर में आँख होना हिंदी मुहावरा है जिसका छत्तीसगढ़ी के रूप में गोड़ माँ आँखी होना कहा जाता है। तो ध्यान रखेंगे कि यहाँ समाज में रहने वाले लोगों के द्वारा कुछ हिंदी के संबंधित मुहावरे और लोकोक्तियों का वैसा ही प्रभाव वाला मुहावरा और लोकोक्ति प्रयोग किया जाता है। तो पैर में आँख होना का अर्थ होता है सदा सतर्क होना, तो छत्तीसगढ़ी में भी गोड़ माँ आँखी होना का अर्थ होगा ऑप्शन नंबर सी, सदा सतर्क रहना। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन यहाँ पूछ रहा है क्या कि ऊंट के मुंह में जीरा, हिंदी मुहावरा है ऊंट के मुंह में जीरा इस हिंदी मुहावरे का, इस हिंदी मुहावरे का मेल होगा, यानी कि यहाँ चार ऑप्शन आपको दिया है कि ऊंट के मुंह में जीरा, इस हिंदी मुहावरे के लिए छत्तीसगढ़ के इस मुहावरे में से किससे जो है वो मिलान हो रहा है। थोड़े के झांझ बहुत के मंजीरा, नवाई के जोगी कलिंदर के माला, एक हाथ खीरा के नौ हाथ बीजा, और आंसर नंबर डी है आपका हाथी के पेट में सोहारी। अब ऊंट के मुंह में जीरा यदि हम कहते हैं तो ऊंट जो बहुत ही एक बड़ा जानवर है, हाइट उसकी बहुत ज़्यादा होती है, उसके समक्ष जीरा किसी भी प्रकार का प्रभावी नहीं होता है। तो ऊंट के मुंह में जीरा कह रहा है, वैसे ही अगर देखा जाए तो यहाँ पर होगा हाथी के पेट में सोहारी। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में, question number four. Question number four यहाँ पर दिया हुआ है कि अत्याचार करने के लिए छत्तीसगढ़ी में निम्न में से कौन सा मुहावरा किया प्रयोग किया जाता है। अब यहाँ पर मुहावरे का अर्थ दिया हुआ है। जिस तरह के प्रश्न मुहावरे और लोकोक्ति से हिंदी में पूछे जाते हैं उसी तरह का छत्तीसगढ़ी में भी पूछा जाता है। क्वेश्चन कह रहा है अत्याचार करने के लिए इस अर्थ को प्रस्तुत करने वाला इन चार में से कौन सा मुहावरा है जो सटीक होगा। क्या वो थो झोरी धराना है, क्या वो चुंदी हटकना है, छाती में होरा भूंजना, छाती में होरा भूंजना कहता है, या ऑप्शन नंबर डी डांड लेना कहता है। ठीक है, तो जब हम बहुत ज़्यादा जुल्म अत्याचार करते हैं या परेशान करते हैं, उतलंग मचाते हैं, तो छत्तीसगढ़ी के अंदर कहते हैं तय ह काबर छानही म होरा भूंजत हस, मतलब कि इतना अत्याचार तुम क्यों कर रहे हो। तो यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर सी छाती म होरा भूंजना। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। तो ध्यान रखेंगे कि छोरा लिखा है तो थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, छोरा के बदले में वहां पर होरा होगा। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में, question number five. Question number five दिया है आपको पहेली से। ठीक है, तो जनौला क्या है? एक ऐसा तत्व जो से संबंधित जीवन में हर प्रकार के प्रयोग प्राकृतिक तत्व, यानी कि जनौला को संस्कृत में प्रहेलिका कहते हैं, हिंदी में पहेली कहते हैं, इसे छत्तीसगढ़ी में जनौला या बुझौवन के नाम से पुकारा जाता है, जो आपके इंग्लिश में रिडल कहलाता है। यानी कि दैनिक रोज में, दैनिक दिनचर्या में आने वाले, प्रयोग होने वाले ऐसे प्राकृतिक तत्व, ऐसे जीव जंतु, पशु पक्षी या दैनिक दिनचर्या में प्रयोग होने वाले तत्वों से संबंधित प्रश्नों का एक ऐसा ताना बाना जो प्रश्न शब्दों का एक जाल हो, जो किसी एक उत्तर की ओर इशारा करता है, इसे जनौला कहा जाता है। प्राचीन समय में मनोरंजन के अलावा मानसिक योग्यता के कुशल परीक्षण के लिए, समय के सदुपयोग के लिए बड़े बुजुर्गों के द्वारा प्रश्नों का एक ऐसा जाल जो किसी एक शब्द की ओर इशारा करता है, पूछा जाता था, जिससे एक उत्तर की उपेक्षा होती है कि यदि कोई पूछ रहा है तो हम उसे जान जाएं, तो उससे संबंधित चाहे प्राकृतिक तत्व हो, जीव जंतु हो, खाने पीने की वस्तु हो, शारीरिक अंग हो या मनुष्य के जीवन से जुड़े हुए किसी भी प्रकार के पक्ष की ओर प्रश्न के माध्यम से यदि कुछ पूछा जाता है तो उसे जनौला कहा जाता है। और छत्तीसगढ़ में इसका प्रचलन सामाजिक परिवेश में आज भी देखने को मिलता है। यहाँ दिया है, उत्तर दिया है तारे। तारे के अर्थ हेतु छत्तीसगढ़ी जनौला निम्न में से कौन सा है? तो यहाँ पर चार प्रकार की पहेली दी हुई है। पांच भाई के एके अंगना, रात में गरु दिन में हरू, पर्रा भर लाई गगन भर बिछराई, और अगला दिया है करिया खेत में पड़रा नांगर। ठीक है, पांच भाई के एक ही अंगना कह रहा है तो वो हमारे लिए हथेली है। रात में गरु दिन में हरू, यानी रात में वो भारी हो जाता है, दिन में हल्का हो जाता है कहते हैं, तब वह हमारे लिए खटिया है। इसी तरह करिया खेत में पणरा नांगर कहता है, तो काले खेत में पणरा नांगर, यानी कि जब हम ब्लैक बोर्ड में अगर लिखते हैं तो स्लेट कहें या हमारा बोर्ड कहें, और यदि हम चौक या बत्ती से या पेंसिल से उसमें लिखते हैं तो उससे हम करिया खेत में पणरा नांगर कहते हैं। लेकिन पर्रा भर लाई गगन भर बिछराई कहता है तो इसका मतलब होता है सितारे। ठीक है, एक थाल में मोती भरे ओमा ले एको नहीं गिरे कहता है, तो उसका भी अर्थ होता है हमारे लिए तारे। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न में। और यदि इसी तरह प्रश्न पूछा जाता है आपका किससे, पहेली से, तो कोशिश करें कि पहेली को हिंदी में अनुवाद करने का। हिंदी में अनुवाद कर लेने से चीज़ें बड़ी सरलता से, आसानी से समझ में आ जाती हैं। ठीक है, अब दिया है आउठ कितने को कहा जाता है, सवा, डेढ़, ढाई या साढ़े तीन। अब देखा जाए तो आउठ और उठ में अंतर है। जब हम आउठ कहेंगे तो यह एक मापक होता है, ठीक है, और यदि हम किसी को उठ कहेंगे तो उसका मतलब होता है किसी को उस स्थान से उठाना। ठीक है, तो समझने वाली बात है कि आखिर ये क्या है। जब किसी पदार्थ को नापा और तौला जाता है तो उसे हम परिमाण कहते हैं, ठीक है। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण हो, चाहे वो परिमाणवाचक हमारे लिए विशेषण शब्द हो, तो ध्यान रखेंगे जहाँ माप तौल है तो वहाँ पर मापक के रूप में छत्तीसगढ़ी के अंदर निश्चित संख्या है तो ठक ठिक ठोक ठन लगाते हैं, ठीक है। निश्चित अंक है तो एक दो तीन चार कहते हैं, निश्चित समूह है तो दोनों तीनों चारों पांचों कहते हैं। इसी तरह बीस का समूह कोरी बन जाता है, सौ का समूह वहाँ पर सैकड़ा बन जाती है, ठीक है। जहाँ संख्या निश्चित नहीं है तो एकन अक्कन कन कुन कहकर वहाँ पर संख्या की निश्चयात्मकता से अनिश्चय हो जाता है। वैसे ही मात्रा है, एक दो तीन चार कहता है तो यहाँ पर कुरो, गाड़ा, काठा, खंडी, पैली जैसे मापक का इस्तेमाल जो है वो छत्तीसगढ़ी के अंदर किए जाते हैं जब किसी मात्रा को नापा और तौला जाता है। दूरी के लिए कोस का इस्तेमाल करते हैं, ढाप का इस्तेमाल करते हैं। जब मैंने आपको वीडियो में बताया था परिमाणवाचक विशेषण तो मैंने सारी चीज़ें बताई थी। छत्तीसगढ़ी के अंदर एक अंगुल, दो अंगुल, एक हाथ, दो हाथ भी कहा जाता है, मूड़ भर गहिरा कहा जाता है, ठीक है। नौ हत्थी, पंचहत्थी, सतहत्थी, नौ गजी का भी प्रयोग कपड़ा के लंबाई को मापने के लिए किया जाता है। उसी तरह जब हम घड़ी को ना गिनते हैं, घड़ी को गिनते हैं तो एक बजे है, सवा एक बजे है, डेढ़ बजे है, इसी प्रकार पौने दो बजे है, तीन बजे है, सवा तीन बजे है। लेकिन यदि इसी तरह अगर घड़ी में साढ़े तीन, पौने चार, चार, सवा चार हिंदी को फॉलो करता है, कहीं ना कहीं दोनों एक दूसरे को फॉलो करते हैं, क्योंकि संस्कृत का सपाद छत्तीसगढ़ी और हिंदी में सवा हो जाता है, सार्ध छत्तीसगढ़ी और हिंदी में साढ़े हो जाता है, पादोन ये जो है हमारे लिए पौने हो जाता है छत्तीसगढ़ी हिंदी में, और पूर्ण को पूरा कहा जाता है। छत्तीसगढ़ी के अंदर यदि हम किसी को मापते हैं, तौलते हैं किलो में, तो हिंदी में भी एक किलो, सवा किलो, डेढ़ किलो, पौने दो किलो, दो किलो, सवा दो किलो, ढाई किलो कहते हैं। ढाई को छत्तीसगढ़ी में अढ़ाई कहते हैं। तीन कम के लिए पंद्रह कम है, यानी कि अगर हम कहते हैं कि मतलब वो तीन किलो के लिए अगर वो हमारे पास दो किलो में आधा और है तो अढ़ाई हो गया, और तीन में एक पाव कम है तो पौने तीन कहते हैं, सवा तीन कहते हैं। और साढ़े तीन जो होता है, थ्री एंड हाफ के जी, साढ़े तीन जो होता है, इस साढ़े तीन को छत्तीसगढ़ी के अंदर हम औठ के नाम से पुकारते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन है आंसर नंबर डी, ठीक है। अब आते हैं आगे।
और इन सबको जानने के लिए आप मेरे लेक्चर वीडियो जो आपके पास अवेलेबल हैं उसमें से जाएंगे और परिमाणवाचक विशेषण के बारे में वहाँ से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, जब विशेषण के अंतर्गत इन चीज़ों को मैंने पूरी तरह से बताया था, ठीक है। अब है कूरा ससुर का अर्थ क्या है। छत्तीसगढ़ी शब्द के अंतर्गत जब मैंने छत्तीसगढ़ी शब्दकोश बताया था तब मैंने उसमें रिलेशंस नेम भी बताए थे, मतलब रिलेटिव के नेम भी बताए थे। पशु, पक्षी, यहाँ तक कि जंगली जानवर, इसी प्रकार आपके घरेलू जानवर, इसी प्रकार आपके फल, सब्जी, पक्षियों के नाम, शरीर के अंगों के नाम, बीमारियों के नाम, हर एक प्रकार के तत्व का, किचन आइटम, खेत के आइटम, सभी का मैंने वहाँ पर आपको शब्दकोश की जब मैंने आपको लास्ट वीडियो बताई थी उसमें मैंने बताया था। तो छत्तीसगढ़ के अंदर कूरा ससुर किसे कहा जाता है, तो छत्तीसगढ़ी शब्दकोश से ये प्रश्न है, क्या वो बड़े ससुर को कहते हैं, क्या वो जीजा को कहते हैं, जेठ को कहते हैं या काका ससुर को कहते हैं। तो छत्तीसगढ़ के अंदर बड़े ससुर या बड़ा ससुर दादा ससुर को कहा जाता है, ठीक है। इसी प्रकार जो बड़े पापा हैं लड़के के, उसे हम बड़ा ससुर कहते हैं, यानी कि मतलब ससुर के बड़े भाई को हम कहते हैं बड़े ससुर या बड़ा ससुर कहते हैं, और जो दादा ससुर है उसे बूढ़ा ससुर कहते हैं, ठीक है। इसी तरह जीजा को भाटो कहते हैं और काका को काका ससुर कहते हैं, लेकिन पति के बड़े भाई को जेठ कहा जाता है हिंदी में, और संस्कृत में ज्येष्ठ कह भ्राता कहते हैं, लेकिन छत्तीसगढ़ के अंदर कूरा ससुर जैसा शब्द जेठ के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अब हम आते हैं आगे। अगला है क्वेश्चन नंबर सेवन, लबडेना में कौन सा समास है? हिंदी की तरह छत्तीसगढ़ी भाषा में भी समास के इस्तेमाल किए जाते हैं। दो या दो से अधिक शब्द पद मिलकर जब एक नया शब्द पद बनाते हैं तो बनने वाले शब्द पद को समस्त पद या समासिक पद कहा जाता है। समासिक पद की खासियत होती है कि शब्द पदों के संक्षेपण की प्रक्रिया समास कहलाती है। इस समासिक शब्द में जिस समास का पहला शब्द पद अव्यय प्रधान हो उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं। जिस समास में पहला शब्द दूसरे की विशेषता बताता है, विशेषण विशेष्य वाला, वो कर्मधारय होता है। जिस समास में दोनों पदों की प्रधानता होती है वो द्वंद्व समास होता है। और पहला शब्द संख्यावाची होकर यदि समूह को बताता है तो द्विगु समास होता है। अगली बात कि समासिक पद रचना को विग्रह करते समय यदि कारक रचनाओं की प्राप्ति होती है तो कर्म से अधिकरण तक के तत्पुरुष समास में गिने जाते हैं। यहाँ कह रहा है लबडेना, लबडेना में कौन सा समास है? तो लबडेना वो छोटी लकड़ी होती है जो किसी भी फल को गिराने के लिए हाथ के द्वारा फेंका जाता है, ठीक है। तो उस लकड़ी को लबडेना कहा जाता है। कभी-कभी जो हम इस्तेमाल करते हैं फलों को तोड़ने के लिए तो डंगनी बनाते हैं, यानी कि हम इस लकड़ी में यहाँ हुक लगा देते हैं लकड़ी का, उससे भी हम आम को तोड़ते हैं, लेकिन चूंकि वो हाथ से पकड़ा हुआ रहता है, लेकिन लबडेना वो लकड़ी होती है जो हाथ से फेंक कर फलों को तोड़ने के लिए इस्तेमाल होता है, तो उस लकड़ी को लबडेना कहते हैं। मतलब होगा ऑप्शन नंबर बी बहुव्रीहि समास, ठीक है। अब आते हैं आगे। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन, आशीर्वाद शब्द में संधि होगी, क्या वो स्वर है, व्यंजन है, विसर्ग है या कोई नहीं? तो छत्तीसगढ़ी के अंदर भी संधि का इस्तेमाल किया जाता है। संस्कृत के होने वाली संधि के शब्दों का प्रयोग हिंदी भाषा में तत्सम रूप में होता है और संस्कृत हमेशा से तत्सम शब्दों के मध्य संधि करती है, ठीक है। दूसरी बात, संस्कृत के शब्दों का हिंदी में प्रयोग हो रहा है तो उन्हीं शब्दों का तत्सम के तौर पर छत्तीसगढ़ी में अर्ध तत्सम रूप में इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। कहने का मतलब है कि संस्कृत का आशी ही संस्कृत का आशी ही धनवाद से विसर्ग संधि के द्वारा आ बना हुआ हमारे लिए आशीर्वाद छत्तीसगढ़ी में इस शक्कर के श का स रूपांतर हो जाने के कारण, इस आरिफ वर्ण का टूट जाने के कारण आशीर्वाद से आशीर्वाद कहलाता है। तो कुल मिलाकर इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी। तो छत्तीसगढ़ी भाषा में भी वो तमाम संधि जो स्वर, व्यंजन, विसर्ग के मध्य होती है पढ़ी जाती है। दूसरी बात, संस्कृत के भाषा के शब्द का हूबहू उसी रूप में हिंदी भाषा में प्रयोग होगा, लेकिन छत्तीसगढ़ी भाषा में कुछ शब्दों के लिए जहाँ पर उचित है वहाँ पर वर्णाक्षर रूपांतरित हो जाते हैं, इसलिए अर्थ परिवर्तन नहीं होना चाहिए, भले ही वर्णाक्षर रूपांतरित हो जाए। तो यहाँ होता है हमारे लिए संस्कृत में भी संधि की प्रक्रिया, और आशीर्वाद शब्द में यहाँ हिंदी और संस्कृत की तरह विसर्ग संधि ही पाया जाएगा, ठीक है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला है क्वेश्चन नंबर टेन, बिख करू में समास है। ऑप्शन है आपका बहुव्रीहि, ऑप्शन बी है तत्पुरुष, ऑप्शन सी है कर्मधारय और ऑप्शन डी है अव्ययी भाव समास। थोड़ी ही देर पहले मैंने शॉर्ट टर्म तरीके से समास के बारे में बताया कि जिस समास में प्रथम द्वितीय को छोड़कर कोई अन्य पद प्रधान हो वो है बहुव्रीहि, कारक रचनाओं की प्राप्ति हो तो वह है तत्पुरुष, और जहाँ पहला शब्द अव्यय प्रधान हो, एक अविकारी शब्द हो, वहाँ है अव्ययी भाव समास।
तो बिख करू क्या है? बिख का मतलब होता है बहुत ज़्यादा। छत्तीसगढ़ी के अंदर जहर को भी हम क, क, बिख बोलते हैं, जो विष का अपभ्रंशित रूप बिख हो जाता है, ठीक है। यानी कि जहर के समान कड़वा कह रहा है। करू का मतलब होता है करू यानी कि कड़वा, जहर के समान कड़वा कह रहा है। तो यहाँ पर विशेषण विशेष से हो रहा है कि कड़वा तो है पर किसके समान? जहर के समान। तो जहर के समान कड़वा कह के यह हमारे लिए सी, ऑप्शन नंबर सी कर्मधारय समास का एग्जाम्पल बना, ठीक है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, अप्सरा का छत्तीसगढ़ी स्वरूप क्या होगा? ये जो क्वेश्चन है ये आपको एक वक्त CGPSC प्री के परीक्षा में पूछा जा चुका है कि अप्सरा का छत्तीसगढ़ी रूप क्या होगा। अप्सरा, अपछरा, अपरा या नचकारीन। छत्तीसगढ़ के अंदर जब नाचा और गम्मत का प्रयोग किया जाता है तो जो पुरुष नर्तकी का भेष बनकर बाहर आता था उसे परी या अप्सरा के नाम से पुकारा जाता था। चूँकि छत्तीसगढ़ी भाषा में सरोते का स आवश्यकता के अनुसार छाते के छ में बदल जाते हैं, तो जो अप्सरा है हिंदी में जो तत्सम रूप में अप्सरा है, छत्तीसगढ़ी में उसे अप्सरा के नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ी भाषा के शब्द जो हैं वर्णाक्षरों के रूपांतरण हो जाने से अपना स्वरूप बदल लेते हैं अवधि और बघेली के फलस्वरूप। तो यहाँ स जो है हर जगह नहीं बदलेगा। यदि किसी का नाम सागर है तो छागर नहीं बोलेंगे। दूसरी बात, यदि शक्कर का श स में बदल रहा है तो देश से देश हो सकता है। षटकोण का श जो स और ख में बदल रहा है तो भाषा से भाषा या भाखा हो जाएगी। लेकिन यदि वो शेष नाग कहता है, पोषक और शोषक कहता है, तो स चूंकि ख में बदलता है, हम पोखक या सोखक नहीं बोल सकते, हम वहाँ पर पोषक या शोषक बोलेंगे, शेष नाग बोलेंगे, लेकिन शेख नाग नहीं कह सकते। तो उचित तौर पर अर्थ परिवर्तित ना हो जाए इसका भी ख्याल जो है वो रखा जाता है, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्या पूछा है? छत्तीसगढ़ी क्रिया विशेषण निम्न में से कौन सा शब्द है? चुटर्री, चुप्पे चाप, करिया और चुप्पा। देखा जाए तो विशेषण की विशेषता बताने वाले को प्रविशेषण कहा जाता है। छत्तीसगढ़ी में भी हम बलवाची प्रत्यय लगाकर वहाँ विशेषण की विशेषता लगाते हैं। सुघर है तो बहुत ही सुघर कहते हैं, होशियार है तो बहुत ही होशियार कहते हैं, ठीक है। इसी तरह देखा जाए तो वो शब्द जो क्रिया की विशेषता बता रहा है उसे एडवर्ब यानी कि क्रिया विशेषण कहा जाता है।
समय संबंधी, स्थान संबंधी, रीति संबंधी और मात्रा संबंधी अगर विशेषता बताता है तो समय सूचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण के नाम से जाना जाता है। ठीक है, संझा बिहनिया अगर कहता है, सौकेरहा मुंधरहा कहता है, अब तब जब कब कहता है तो समय सूचक है। यहाँ वहाँ जहाँ तहाँ कहाँ कहता है, एती ओती जेती तेती कहते तो स्थान है। इसी तरह यदि अतका उतका जतका ततका कहता है तो वो हमारे लिए मात्रा है। लेकिन यदि वो कहता है ऐसे वैसे जैसे तैसे, चुप्पे चुप कहता है, गुपचुप कहता है, चुप्पे चाप कहता है, चटले फटले हबके कहता है, लौहा लौहा मने मन धीरे धीरे कहता है, तो सब रीति होते हैं। तो छत्तीसगढ़ी में क्रिया विशेषण शब्द क्या है? चुटर्री यदि हम कहें तो किसी छोटे बच्चे को संबोधित करने के लिए चुटर्री कहा जाता है, तो बहुत चुलबुली किस्म की होती है, तो हम इसे विशेषण की श्रेणी में ले जाते हैं। दूसरी बात, करिया रंग संबंधी विशेषता है, इसलिए भी ये विशेषण का शब्द है। चुप्पा यानी कि शांत, किसी व्यक्ति का स्वभाव हो सकता है, इसलिए यह भी विशेषण का शब्द है। लेकिन चुप्पे चाप, जब किसी क्रिया की विशेषता बताई जाए कि तैं हाँ धीरे से घर जाबे, एकदम चुप्पे चाप जाबे, मतलब चुपचाप जाना कहता है, चुप्पे चाप रहिबे कहता है, कहूँ ला कुछ झन बताबे कहता है, तो क्रिया की विशेषता रीति के अनुसार बना रहा है, तो एडवर्ब ऑफ मैनर्स कहकर क्रिया विशेषण में चुप्पे चाप रीतिवाचक क्रिया विशेषण बन जाता है। क्लियर? अब आते हैं आगे। अगला प्रश्न क्या पूछ रहा है? अगला प्रश्न है टेहर्रा किस पक्षी का नाम है? ये भी आपके एग्जाम में आ चुका है कि क्या मैना को कहते हैं, उल्लू को कहते हैं, कठफोड़वा को कहते हैं या नीलकंठ को कहते हैं। तो छत्तीसगढ़ के अंदर जब कपिलनाथ मिश्र ने खुसरा चिरई के बिहाव नामक रचना को लिखी तो साहित्यकारों का ये मानना है कि वह एक व्यंग्यात्मक रचना तो है, लेकिन जिसके अंदर छत्तीसगढ़ के वृक्षों को, छत्तीसगढ़ के पशु पक्षियों को, सभी को न्योता जो है उस खुसरा चिरई के ब्याह में दिया जाता है। तो उस में छत्तीसगढ़ के जितने भी वृक्ष हैं, पशु पक्षी हैं, उन सभी का छत्तीसगढ़ी में किस नाम से पुकारा जाता है उनका उल्लेख है। तो जब मैंने आपको शब्दकोश कराया था तो पशु पक्षी, कीड़े मकोड़े, मनुष्य में जात आपके जो रिश्तों के नाम हैं, इस तरह फल के नाम, सब्जियों के नाम, बीमारियों के नाम और सारे जो चीज़ें मैंने शब्दकोश में बताई थी उसी में मैंने पक्षियों के नाम में बताया था कि मैना को सलहई कहते हैं, उल्लू छोटा है तो खुसरा कहते हैं, बड़ा वाला आउल है उसको हम घुघुआ कहते हैं, कठफोड़वा जो हमारे लिए जो कठखोलवा छत्तीसगढ़ी में कहते हैं और हिंदी में उसे कठफोड़वा कहते हैं वुडपेकर को, छत्तीसगढ़ी में इसे कठखोलवा कहते हैं। लेकिन यदि हम किसकी बात कर रहे हैं, आपका बात कर रहे हैं टेहर्रा। टेहर्रा छत्तीसगढ़ में नीलकंठ को कहा जाता है। छत्तीसगढ़ में टेहर्रा नीलकंठ को कहा जाता है। जो आपका ब्लू जे होता है उसे हम नीलकंठ कहते हैं और छत्तीसगढ़ी में उसे टेहर्रा के साथ टेहो भी कहा जाता है, ठीक है, जिसे दशहरे के दिन देखना बहुत ही शुभ माना जाता है, शिव का एक प्रतीक माना जाता है। तो छत्तीसगढ़ी में टेहर्रा या टेहो नीलकंठ को कहा जाता है। अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 14। छत्तीसगढ़ी में संप्रदान कारक हेतु प्रयुक्त प्रत्यय है, ठीक है, ला, बर, खातिर। ऑप्शन नंबर डी है बी और सी दोनों। जब किसी संज्ञा और सर्वनामिक शब्द का संबंध दूसरे पदों से बताया जाए तब उसे कारक कहा जाता है। दूसरी बात, जिस चिन्ह के द्वारा उसे प्रदर्शित किया जाता है उसे कारक चिन्ह कहा जाता है। तो छत्तीसगढ़ी के अंदर भी कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन के तौर पर कारक यानी कि परसर्ग का इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। इसी रूप में कर्ता हर, करम ला, करम ला, करण ले से संप्रदान के लिए यदि हम देखें तो बर का भी प्रयोग होता है और खातिर का भी इस्तेमाल किया जाता है। लइका बर फुग्गा बिसाबो, देश बर भक्ति के भाव होना चाहिए। मैं घूमे जात हूँ तो खाए बर कुछ लिहूँ तेकर बर मोला पैसा दे कहता है, तोर खातिर मैं मरे जात हूँ, देश के खातिर कहता है, लइका खातिर बाबू ह बहुत मेहनत करथे कहता है। तो जब कर्ता किसी कार्य को करने वाला है तो उसके साथ हर जुड़ेगा। जब किसी कर्ता के द्वारा किया जाने वाला कर्म है तो छत्तीसगढ़ी में ला और का जुड़ेगा। बिलासपुर के क्षेत्र में का भी कहा जाता है और अधिकांश क्षेत्रों में ला का इस्तेमाल किया जाता है। अगली बात, करण में ले और से होता है, संप्रदान बर, खातिर, लेखे, लाने कहा जाता है। अपादान में ले और से का प्रयोग होता है, ठीक है। संबंध में कर और के का प्रयोग होता है। अधिकरण माँ में करा का प्रयोग होता है, ऊपर का प्रयोग होता है। और संबोधन में गा, अगा, ओ या रे और जी का प्रयोग जो है वो किया जाता है। तो कर्ता है कार्य को करने वाला, कर्म है उसका द्वारा जा, किया जाने वाला कार्य, करण है कार्य करने का साधन, संप्रदान है समर्पण, अपादान है अलगाव, अधि संबंध है संबंध सूचक, अधिकरण है कार्य का स्थान और संबोधन है संबोधित करने वाला शब्द। इसलिए कर्ता को सब्जेक्टिव या नॉमिनेटिव, कर्म को ऑब्जेक्टिव, करण को इक्विपमेंटिव या इंस्ट्रूमेंटिव और संप्रदान को डेटिव, अपादान को एब्लेटिव और संबंध को जेनेटिव, अधिकरण को लोकेटिव और संबंध आपके संबोधन को वोकेटिव के नाम से पुकारा जाता है। और छत्तीसगढ़ के अंदर जब कारक विभक्ति प्रयोग होती है तो संप्रदान कारक हेतु बर का भी प्रयोग होता है और खातिर का भी प्रयोग होता है। जितने भी क्वेश्चंस चाहे वो हिंदी भाषा के पार्ट वन टू में हो, चाहे वो जितने भी क्वेश्चन छत्तीसगढ़ी के पार्ट वन और आज के पार्ट टू में हो, इन सब का डिटेल आपको हमारे द्वारा जो संस्था ने यूट्यूब चैनल में आपके लिए क्रैश कोर्स के समक्ष प्रस्तुत किया था, उन चीज़ों में आपको बहुत आसानी से, बहुत विस्तृत रूप में, बहुत अच्छे तरीके से मैंने आपको समझाया है। यदि यहाँ पर आपको तकलीफ़ हो रही है, कोई परेशानी हो रही है कि समझ में नहीं आ रहा है, तो आप बेझिझक यूट्यूब चैनल हमारा जो Competition Community का है, वहाँ लैंग्वेज के पोर्शन को खोलकर आप वहाँ से हिंदी और छत्तीसगढ़ी भाषा का पूरा वीडियो देखकर इस एमसीक्यू को दोबारा अपने तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ अगला क्वेश्चन क्या पूछता है? अगला क्वेश्चन है हमारे लिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन ने क्या कहा है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन ये यहाँ पर आपका वाक्य से पूछा है, फिर से यहाँ पर आपके कारक रचना से। ठीक है, और क्या पूछा है कि कौन सा वाक्य करण कारक का उदाहरण है। ठीक है, करण कारक का उदाहरण, तो एक बार ध्यान से समझेंगे। कर्ता के साथ जुड़ता है हर, कम, ला और होता है का। ठीक है, इसी प्रकार करण, ले और से। ठीक है, संप्रदान अभी बताया बर, खातिर, इसके अलावा लेखे और लाने का प्रयोग होता है। ठीक है, अपादान फिर से आ जाता है ले और से के लिए, संबंध हो जाता है कर और के के लिए। ठीक है, अधिकरण हो जाता है माँ, इसी प्रकार मेर, इसी प्रकार हो जाता है करा, और संबोधन के तौर पर गा का प्रयोग करते हैं हम, ओ का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो समझने वाली बात है कि यहाँ पर इन कारक में से करण कारक क्या है? करण कारक यानी जब कर्ता किसी कार्य को करने के लिए जिस माध्यम या साधन का इस्तेमाल करता है, जिस माध्यम और साधन का इस्तेमाल करता है, तो छत्तीसगढ़ी में करण, ले और से जुड़ता है। ठीक है, तो ऑप्शन दिया है पागा बांधे ले ईमान नहीं जा गए, दूसरा है रुख ले पाना झरत है, तीसरा है राम साय जाति ले बाहिर होगे, और चौथा है छानही ले बेंदरा कुदिस। अब आपका कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है आपका करण कारक ले और से से और आपका अपादान कारक ले और से से। तो ध्यान रखेंगे, अपादान का मतलब होता है डर की वजह से, तुलना की वजह से जब कोई वस्तु कर्ता से अलग हो जाती है तब उसे अपादान कारक कहते हैं। लेकिन जब किसी कार्य को करने के लिए जिस माध्यम या जिस स्रोत जरिए का वो सहारा लेता है, जो इक्विपमेंट या इंस्ट्रूमेंट वो यूज़ करता है, उसे हम करण कारक कहते हैं। ठीक है, आ गई बात समझ में। तो क्वेश्चन ने क्या पूछा है?
क्वेश्चन ने पूछा है कि इस प्रश्न में, इस प्रश्न में पूछा है कि कौन से वाक्य में करण कारक है। पागा बांधे ले ईमान नहीं जागे कहता है, तो पगड़ी बांधने से ईमान नहीं जागता, तो ईमान को जगाने के लिए पगड़ी बांधने की कोई आवश्यकता नहीं है। दूसरा है रुख ले पाना झरत है, वृक्ष से पत्ता गिरता है, तो वृक्ष और पत्ते एक दूसरे से अलग हो गए, इसलिए यह अपादान कारक हो गया। दूसरी बात, राम साय जाति ले बाहिर हो गए, अब तक वो समाज के अंदर था परंतु समाज से उसे निकाल दिया गया, इसलिए यह भी हमारे लिए अपादान का उदाहरण हो गया। छानही ले बेंद्रा कूदिस कहता है, तो छप्पड़ से बंदर का कूदना दोनों को अलग करता है, छप्पड़ से बंदर को, तो ये भी है हमारे लिए अपादान कारक। लेकिन पूछा है करण कारक कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर ए कि पगड़ी बांधने से ईमान जागता नहीं है, तो यहाँ पर है option number A question number 15 का आंसर। ठीक है, अब आते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर 16 यहाँ पर फिर से दिया है कि अरकट्टा का अर्थ है। छत्तीसगढ़ी शब्दकोश के अंतर्गत देखेंगे, जब बिजहा कार्यक्रम का छत्तीसगढ़ शासन के राजभाषा आयोग के द्वारा शुरुआत किया गया तो छत्तीसगढ़ में लुप्त होने वाले शब्दों का एक संग्रह बिजहा कार्यक्रम के अंतर्गत उनका संग्रहण करने के लिए किया गया और उसी में पाया गया कि अरकट्टा जैसे शब्द का प्रयोग छत्तीसगढ़ के अंदर किसी विशेष शब्द के प्रयोग हेतु किया जाता है। तो आखिर उसका answer option A B C D में क्या है? क्या वो चाकू को कहते हैं, क्या वो सरोता को कहते हैं, क्या वो छोटा रास्ता को कहा जाता है, या किसी व्यक्ति की चाल को कहा जाता है? छत्तीसगढ़िया व्यक्ति कहता है मैं इतना भागत भागत आए कि अरकट्टा और मेरे लिए मैं हाँ आगू चल दे हैं। मतलब कि जो आपका छोटा रास्ता है उसको छत्तीसगढ़ी में अरकट्टा के नाम से पुकारा जाता है, कहीं कहीं इसे अरकट्टा भी कहा जाता है। प्रोनाउंसिएशन में र अड़ा में उच्चारित होने लग जाता है, इसलिए अरकट्टा भी कहते हैं और अरकट्टा के भी नाम से इसको पुकारते हैं। छोटा रास्ता को अरकट्टा कहा जाता है। ठीक है, अब आते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 17, अरम पपई क्या है? छत्तीसगढ़ के अंदर सभी प्रकार के फलों को अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है। और दूसरी बात ध्यान रखिएगा, वे फल जो छत्तीसगढ़ राज्य के अंदर नहीं प्राप्त होते, यदि वो बाहर से आए हैं तो जिस रूप में बाहर में उनका नाम है, जैसे यदि हम अगर आप कीवी कहेंगे तो छत्तीसगढ़ के तो अंदर पाया नहीं जाता, है ना, तो छत्तीसगढ़ी में भी उसे कीवी ही कहा जाएगा, ठीक है। इसी तरह कुछ ऐसे फल हैं जो केवल छत्तीसगढ़ में अन्य प्रांत की तरह पाए जाते हैं, उनका छत्तीसगढ़ी में विशेष नाम है, जिसके पैदावार छत्तीसगढ़ राज्य के अंदर भी है और भारत के अंदर भी है, तो बहुत प्रसिद्ध नाम जो हैं वो छत्तीसगढ़ में भी पाए जाएंगे। लेकिन छत्तीसगढ़ी में वो फल जो विदेश से आया है, जैसे कि यदि हम डेट कहते हैं, जिसे हम कहते हैं खजूर, छत्तीसगढ़ी में उसे पिंड खजूर या पिंड खजूर के नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। दूसरी बात, इसी तरह यदि हम पेठा कहें तो छत्तीसगढ़ के अंदर भी वह एक खाद्य पदार्थ है जिसे पेठा ही कहा जाएगा। लेकिन छत्तीसगढ़ में कुछ शब्द ऐसे हैं जो हिंदी की तरह विशेष नाम रखते हैं। उसमें पूछा है कि अरम पपई क्या है, क्या वो उपमा है, क्या वो पपीता है, क्या वो अनार है, क्या वो इमली है। तो छत्तीसगढ़ के अंदर उपमा किसी भी प्रकार का कोई फल नहीं होता, या तो सूजी का या साबूदाने का बनाया हुआ एक पकवान होता है खाद्य पदार्थ में, या किसी व्यक्ति को दिया गया उपाधि होता है। छत्तीसगढ़ के अंदर अनार को संस्कृत का अपभ्रंशित दड़मी के नाम से पुकारा जाता है, जो संस्कृत में दाड़ीमम कहलाता है। अम्बलिका संस्कृत में इमली को कहा जाता है, छत्तीसगढ़ी में इमली को अमली कहा जाता है। इसी तरह सेव, केरा, मुसब्बी, नरियर कहा जाता है। इसी तरह देखा जाए तो तेंदू पाया जाता है। इसी तरह कोसम पाया जाता है। छोटा फल होता है मुकैया। मुकैया वो फल होता है जो बेर की प्रजाति होती है, झरबेरी जो होती है उसी की तरह होती है, पर झरबेरी छोटा पौधा होता है, झाड़ होता है जो खेत के किनारे में या नदी के किनारे में मेड़ के ऊपर पाए जाते हैं, वो झरबेरी है। लेकिन एक ऐसा ही वृक्ष होता है जिसे छत्तीसगढ़ी में मुकैया कहते हैं, जो जामुन के रंग का काला काला दिखता है और बेल की तरह उसकी लंबी लंबी लताई होती है, उसे मुकैया कहा जाता है। चार पाया जाता है यहाँ छत्तीसगढ़ी में, कोसम पाया जाता है। इसी तरह फलों में बहुत सारे फल जैसे आम को आमा कहते हैं, सीताफल को छीताफल कहते हैं, ठीक है। इन्हीं सब में पपाया जो पपीता है उसे छत्तीसगढ़ के अंदर अरम पपई के नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। क्लियर हो गई चीज़ें। अब आते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 18, ठीक है। और क्या कहता है यहाँ पर आपको फिर से एक ऐसा प्रश्न पूछा है, सुलुंग साटी और टीप मा बाटी जनौला का अर्थ है। जिस तरह तारे से संबंधित प्रश्न पूछा था जनौला में, वैसे ही यहाँ फिर से एक पहेली से संबंधित प्रश्न पूछा है। तो अगर आप प्रश्नोत्तर की श्रेणी में देखेंगे तो सी सेट में यदि जाते हैं तो छत्तीसगढ़ी के अंदर मैक्सिमम छत्तीसगढ़ी शब्दकोश से, प्रशासनिक शब्द से, मुहावरा लोकोक्ति से, पहेली से अधिकांश प्रश्न पूछे जाते हैं। साथ में यहाँ पर उपसर्ग प्रत्यय और समास और संधि से भी वर्तमान समय में प्रश्न बनाए हुए दिखाए जाते हैं। लास्ट ईयर का यदि आप पेपर देखेंगे तो यहाँ पर मुहावरा और लोकोक्ति का फिल इन द ब्लैंक्स के माध्यम से भी प्रश्न पूछा गया था। ठीक है, जब यहाँ पर आपका प्रश्न पूछा था, एग्जाम्पल के तौर पर खोदा पहाड़ निकली चूहिया, खनिज खपटिस पहाड़ पाइस, इस तरह प्रश्न में ऑप्शन दिया था और ऑप्शन लिखना था आपका मुसुआ। मतलब कि जो आपके हिंदी के मुहावरे लोकोक्ति हैं उसी तरह छत्तीसगढ़ी में भी प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा कि जनौला, मुहावरा लोकोक्ति, संधि समास, उपसर्ग प्रत्यय के अलावा छत्तीसगढ़ी में वन वर्ड सब्सटीट्यूट से भी प्रश्न आता है, समुच्चारित शब्द से भी प्रश्न पूछा जाता है, विकारी अविकारी से भी पूछा जाता है और वर्तमान समय में वर्णमाला से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो जो वर्णमाला है पूरी तरह हिंदी से संबंधित है, ध्यान रखिएगा। यदि यहाँ कह सकता है कौन सा वर्ण है जो परिवर्तित होता है इस रूप में, तो उसका भी प्रश्न का उत्तर मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था। दूसरी बात, यदि वो कंठ का वर्ण निम्न में से कौन सा है कहे, अल्प प्राण वर्ण की पहचान कीजिए कहे, तो हिंदी को ही फॉलो करके आप उसको हिंदी में समझकर छत्तीसगढ़ी में भी समझने की कोशिश कीजिएगा। क्यों? क्योंकि हिंदी भाषा के देवनागरी वाले वर्णाक्षरों का प्रयोग छत्तीसगढ़ी भाषा में किया जाता है। क्लियर हो गई चीज़ें? कोई भी डाउट अपने मन में मत रखिएगा। सुलुंग साटी ऊपर और टीप में बाटी जनौला का उत्तर क्या है? कहते हैं क्या वो कुंदरू है, क्या वो चना है, क्या वो पुटू है, क्या वो भाटा है? तो इसका है उत्तर पुटू। जो मशरूम होता है आपका, ठीक है, जो मशरूम होता है उस मशरूम को देखा जाए तो एक छोटी सी, एक छोटी सी टहनी जैसी बिल्कुल छोटी सी होती है और ऊपर में एक टोपी जैसा होता है। तो सुलुंग साटी यानी कि सकरा, नीचे का हिस्सा सकरा और टीप में बाटी कहता है, मतलब कंचे की माफी गोल कहता है। तो आकृति इसकी पुटू की होती है, इसलिए आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पुटू। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न में। मया जेवन छत्तीसगढ़ी शब्द से आशय क्या है? अब यहाँ छत्तीसगढ़ी प्रशासनिक शब्द से संबंधित प्रश्न पूछा गया है। छत्तीसगढ़ के अंतर्गत शासन के द्वारा जब छत्तीसगढ़ी शब्दकोश को जब बिजहा कार्यक्रम के अंतर्गत रखा गया था तो छत्तीसगढ़ी शब्दकोश में हर वो शब्द जो कभी-कभी प्रशासनिक शब्दों में इस्तेमाल होते हैं उन्हें प्रशासनिक शब्द कहा जाता है। छत्तीसगढ़ के अंदर प्रशासनिक शब्द की कैटेगरी में शब्दकोश से संबंधित मया जेवन की बात करें तो उसका छत्तीसगढ़ी में क्या अर्थ है? क्या वो बियारी भोज है, क्या वो मध्यान्ह भोज है, क्या वो प्रीति भोज है, क्या वो ग्राम भोज है? तो मया का मतलब होता है प्रेम। प्रेम स्वरूप जो लोगों को भोज कराया जाता है उसे प्रीति भोज कहा जाता है, ठीक है। तो इसलिए मया जेवन, जेवन का मतलब खाना होता है। प्रेम स्वरूप यदि हम किसी को आमंत्रण से बुलाकर खिलाते हैं तो शादी ब्याह का माहौल हो, छठी बरसी का कार्यक्रम हो, तो वहाँ पर प्रीति भोज का निमंत्रण दिया जाता है, जिसे छत्तीसगढ़ी में मया जेवन कहा जाता है। मर्दुम सुमारी का मतलब छत्तीसगढ़ी में जनगणना होती है, ठीक है। इन सब चीज़ को आपको ध्यान में रखना होगा। अगला है आकस्मिक एक शब्द है, इस हेतु प्रयुक्त छत्तीसगढ़ी शब्द निम्न में से कौन सा है? अकस्मात अचानक जो चीज़ हो जाता है यह एक आकस्मिक अवकाश के लिए यदि हम आवेदन प्रस्तुत करते हैं तो प्रशासनिक शब्द के अनुसार आकस्मिक हेतु निम्न में से कौन सा छत्तीसगढ़ी शब्द इस्तेमाल होगा? कहेंगे अतकही, उपरहा, दिनमान या बेरा कुबेरा। अतकही कहता है तो अकताना मतलब कि ज़्यादा हो जाना, उपरहा मतलब किसी चीज़ का ज़्यादा हो जाना, और दिनमान मतलब दिन के समय की अवस्था। लेकिन आकस्मिक कहता है तो टाइम बे टाइम हम हिंदी में कहते हैं ना, अपभ्रंशित करके कि टाइम बे टाइम तुम आते हो, उसी को यदि हम टाइम बे टाइम कह रहे हैं या अकस्मात कह रहे हैं तो छत्तीसगढ़ी में उसके लिए बेरा कुबेरा का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि बेरा का मतलब होता है समय, ठीक है, और कुबेरा मतलब कि विस्मित समय। कुल मिलाकर आकस्मिक मतलब जो समय से हट कर है, अकस्मात है, उसके लिए बेरा कुबेरा का इस्तेमाल किया जाता है। अगले आते हैं क्वेश्चन नंबर 21 में। असगई पसगई शब्द है। अब यहाँ दिया है, क्या यह असगई पसगई क्रिया विशेषण का शब्द है, क्या वो प्रविशेषण का शब्द है, क्या वो उपसर्ग प्रत्यय का शब्द है, क्या वो तत्सम तद्भव का शब्द है? तो जब मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले ही एडवर्ब के बारे में बताया तो मैंने ये बताया कि यदि किसी क्रिया की विशेषता बता रहा है तो उसे क्रिया विशेषण कहा जाता है। व्यक्ति विशेष में विशेषण की विशेषता बता रहा है तो प्रविशेषण। किसी भी धातु शब्द के पहले जुड़ रहा है तो उपसर्ग और बाद में जुड़ रहा है तो प्रत्यय। संस्कृत के शब्दों का वही प्रयोग तत्सम है, उसका हिंदी रूपांतरण तद्भव है। तो फिर असगई पसगई क्या है? क्या असगई पसगई की अगर हम बात करें तो हम संस्कृत में जो कहते हैं ना वाम और कहते हैं आपका दक्षिण, ठीक है, मतलब दायां और बायां कहते हैं। हिंदी में हम अगल बगल कहते हैं, आजू बाजू कहते हैं। छत्तीसगढ़ी के अंदर देखा जाए तो इस आजू बाजू को असगई पसगई के नाम से पुकारा जाता है और यह एडवर्ब ऑफ प्लेस बनाता है, है ना। अगर देखा जाए तो मोर असगई पसगई म कहूँ नहीं है, मतलब मेरे आजू बाजू कोई भी नहीं है कहता है। तो जब किसी क्रिया की विशेषता समय के अनुसार बताया तो एडवर्ब ऑफ टाइम हुआ, अकॉर्डिंग टू प्लेस बताया तो एडवर्ब ऑफ प्लेस हुआ, अकॉर्डिंग टू मैनर्स बताया तो रीतिवाचक हुआ, और अकॉर्डिंग टू मात्रा बताया यानी कि परिमाण बताया तो एडवर्ब ऑफ क्वांटिटी होता है। यहाँ पर असगई पसगई एक क्रिया विशेषण शब्द है जो स्थानवाचक क्रिया विशेषण बनाता है। ठीक है, अब आते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या कहता है? फिर से आपको जनौला से संबंधित प्रश्न पूछा है। जनौला से संबंधित प्रश्न पूछकर क्या कह रहा है, ध्यान से पढ़ेंगे। जनौला से संबंधित प्रश्न पूछ रहा है और कह रहा है सगा घर जाए सगा, सगा घर जाए सगा, धर सगा सगाला, मार सगा सगाला। इस जनौला का क्या अर्थ है? मतलब कि छत्तीसगढ़ी पहेली में एक ऐसा प्रश्न है जो पूछ रहा है, सगा मतलब समान रूप की जाति वाले के घर समान रूप का जाति वाला व्यक्ति जाता है, वही व्यक्ति उस व्यक्ति को या उस सामान को या उस तत्व को पकड़ता है। तो कह रहा है कि सगा घर जाए सगा, धर सगा सगाला, और कहता है मार सगा सगाला। तो मेहमान नहीं है ये, यानी कि सोना सोनार के यहाँ जाता है, लोहा लोहार के यहाँ जाता है। सोनार पकड़ कर सामान उस सोने को मारता, तो मार सगा सगाला इस पद कह रहा है। तो सोनार के घर सोना जाता है, सोनार सोने को पकड़ता है और सोनार लोहे को सोने को पीटता है और आभूषण बनाता है। तो क्या इसका आंसर केवल सोना है? ऑप्शन नंबर बी दिया है लोहा। तो देखा जाए तो लोहार के यहाँ लोहा जाता है, लोहार लोहे को पकड़ता है और लोहार लोहे को पीटता है। और इसी तरह कोयला की बात करें तो कोयला किसी प्रकार से किसी जाति विशेष में कोयला नाम का कोई जाति विशेष का व्यक्ति नहीं होता। तो देखा जाए तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ए यानी सोना भी और आपका ऑप्शन नंबर बी लोहा भी। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, आँखी देख माछी नई लीलाएं, इस हाना का अर्थ क्या है? ठीक है, ऑप्शन दिया है क्षणिक सुख होना, जानबूझकर गलती नहीं करना चाहिए, झूठी प्रतिष्ठा दिखाना या परलोभी होना। आंखें देख माछी नई लीला कहकर इसका अर्थ जो है छत्तीसगढ़ के अंदर किसी व्यक्ति को चेतावनी देने के लिए कहते हैं कि आंखी देख माछी झन लील, मतलब कि जानबूझकर कोई काम मत करो। तो जानबूझकर गलती नहीं करना चाहिए, मतलब कि कोई भी व्यक्ति यदि अपनी आंखों से देख रहा है कि चाय में मक्खी है या किसी खाने में मक्खी है तो जानबूझकर मक्खी से उस तत्व को इस्तेमाल नहीं करता। तो जानबूझकर कोई गलती नहीं करना चाहिए, इस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन है। अब आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर।
गाय के गले में बांधी जाने वाली रस्सी, ध्यान से समझेंगे, गाय के गले में बांधी जाने वाली रस्सी हेतु उचित वाक्यांश है गरुआ, गेरुआ, गेरवा या सुहई। अब देखिए, सुहई गाय के गले में बांधी जाती है परंतु यह रस्सी नहीं होती। मोर पंख से, कौड़ी से एक सजावटी तौर पर बनाया जाता है जो गाय के गलों में बांधी जाती है, जिसे सुहई कहा जाता है, जो एक के विशेष पर्व में उनके गले में बांधी जाती है। लेकिन गरुआ स्वयं जानवर को कहा जाता है, गेरुआ एक रंग विशेष है और गाय के गले में बांधे जाने वाली रस्सी को गेरवा कहते हैं। छत्तीसगढ़ी में गाय के गले में बांधे जाने वाली रस्सी को गेरवा के नाम से संबोधित किया जाता है। ये भी एक बार प्रश्न आपके परीक्षा में पूछा जा चुका है, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। नई बहू के आगमन पर, ध्यान से समझेंगे, नई बहू के आगमन का जो भोज में भात खिलाया जाता है उसे क्या कहते हैं? अब आप कहेंगे उसे तो हम प्रीति भोज कहते हैं, लेकिन छत्तीसगढ़ी के अंदर जब नई दुल्हन घर आती है और नई दुल्हन के आने के बाद जो घर में भोज करवाया जाता है, जब बहू के हाथ से पकाया जाता है तो उसे क्या कहा जाता है? क्या उसे बहू भात कहते हैं? क्या उसे डाढ़ भात कहते हैं? क्या उसे जेवन भात कहते हैं? नई बहू के आगमन पर विदाई के बाद उस बहू के घर आने पर जो भात होता है उसे हम कहते हैं पठौनी भात। अब देखा जाए तो यहाँ थोड़ा सा कंफ्यूजन है, क्लियर कर दूं। नई बहू का आगमन नहीं कह सकते या नई बहू का आगमन कह रहे हैं तो जब माता पिता के द्वारा अपने बेटी को विदाई की जा रही है, पठोया जा रहा है, विदाई की जा रही है, उस समय जब भोज कराया जाएगा तो एक के घर से विदाई होकर दूसरे के घर में उसका आगमन हो रहा है, तो ऐसे भोज को पठौनी भात के नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। और इस तरह देखा जाए तो हमारा छत्तीसगढ़ी भाषा से रिलेटेड हमारा पूरा तरह से जो आपको पार्ट वन और पार्ट टू के माध्यम से पूरी चीज़ें जो है वो आपको CGPSC प्री में पूछे जाने वाले प्रश्न जो आपके होते हैं उससे संबंधित उससे संबंधित आपको चीज़ें यहाँ पर मैंने एमसीक्यू के माध्यम से आपको बतलाया है। तो कहने का मतलब ये है कि जब हमने इस रूप में इसको पाया कि जहाँ छत्तीसगढ़ी भाषा से संबंधित प्रश्न हमने आपको पूछे और एमसीक्यू के माध्यम से जितने भी प्रश्न आपको मैंने पूछे हैं उसके अनुसार हमने यहाँ पर छत्तीसगढ़ी भाषा से संबंधित सारे टॉपिक को यहाँ पर कवर करवाने की कोशिश की है। तो मेरे द्वारा हिंदी भाषा के अंतर्गत दो एमसीक्यू के माध्यम से और छत्तीसगढ़ी भाषा में दो एमसीक्यूज़ के माध्यम से पूरे टॉपिक को आपको कवर करवाया गया है। आप सभी बच्चों के एक स्पेशल डिमांड कि इस टॉपिक को कवर कराने के साथ साथ यदि कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन भी सॉल्व करवा दिया जाए तो हमें सहूलियत होगी, ऐसा कहा जाता था। तो हमारी संस्था आपकी बातों को मद्देनज़र रखते हुए आपके लिए जो प्रोग्राम लेकर आई है उसके अंतर्गत मैंने छत्तीसगढ़ी और हिंदी भाषा पूर्ण कर दिया और उम्मीद करती हूँ कि इसके माध्यम से जब मैंने आपको भाषा की हिंदी और छत्तीसगढ़ी समझाए और अब जब मैंने एमसीक्यू के माध्यम से हिंदी और छत्तीसगढ़ी कराया तो पूर्ण रूप से आप हिंदी और छत्तीसगढ़ी भाषा को बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। आपके आगामी परीक्षा के लिए सभी बच्चों को ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद। हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, मानसिक रूप से अपनी परीक्षा की तैयारी के लिए परिपक्व रहें और इन्हीं शुभकामनाओं के साथ अब मैं विदा लेती हूँ। मेरे सभी बच्चों को ढेर सारी शुभकामनाएं and God bless you and love you to my all my बच्चा।